Hi everyone, let's start our chapter Freedom and this is the third part of this chapter. Let's begin with the topic the aspects of liberty. स्वतंत्रता के पहलू। अब देखिए स्वतंत्रता के दो पहलू हैं। पहला जो पहलू है उसके अनुसार व्यक्ति पर प्रतिबंध नहीं होने चाहिए और जो दूसरा पहलू है उसके अनुसार व्यक्ति की जो लिबर्टी है उस पर प्रतिबंधों का होना जरूरी है। और जो पॉलिटिकल थ्योरी है उसके अनुसार यदि हम देखें तो इन्हें ही स्वतंत्रता के नकारात्मक और सकारात्मक पहलू कहा जाता है, यानी कि नेगेटिव और negative and positive aspects of liberty. Now start with the negative aspect of liberty and the supporters of negative aspect are J.S. Mill, Hobbes and Rousseau. अब देखिए कि जो नेगेटिव एस्पेक्ट ऑफ लिबर्टी है उसका क्या मानना है कि जो व्यक्ति है उस पर प्रतिबंधों का अभाव होना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि एक ऐसा क्षेत्र जिसमें किसी का भी कोई इंटरफेरेंस ना हो। रूसो जो है वो उन्होंने क्या कहा है कि मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है परंतु वह प्रत्येक स्थान पर बंधनों में जकड़ा हुआ है। Man is born free but everywhere he is in chains. इसी तरह से जेएस मिल जो है उसका भी ये मानना है कि अपने दिमाग, शरीर और आत्मा का मालिक व्यक्ति स्वयं है। इसका मतलब कि जो नेगेटिव एस्पेक्ट्स को मानने वाले हैं उनका ये मानना है कि व्यक्ति पर कोई प्रतिबंध नहीं होना चाहिए। और इसी आधार पर जो सपोर्टर्स हैं उन्होंने कुछ फीचर्स बताए हैं, बेसिस बताए हैं किसके, जो नेगेटिव लिबर्टी है उसके। तो अब देखते हैं हम कि ऐसे कौन-कौन से बेसिस हैं जो कि नेगेटिव लिबर्टी से रिलेटेड है। First of all, restraint is an evil, यानी कि जो प्रतिबंध है वो एक बुराई है। अब जो नेगेटिव एस्पेक्ट्स को मानने वाले सपोर्टर्स हैं उनका ये मानना है कि व्यक्ति पर कोई भी रेस्ट्रिक्शंस नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि रेस्ट्रिक्शंस उसे और भी बुरा बना देते हैं। अब जेएस मिल जो कि बहुत बड़े एक विद्वान हुए हैं, उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि restraint is an evil, leaving people to themselves is always better than controlling them. यानी कि जो प्रतिबंध है, जो रुकावटें हैं, वो एक बुराई है और लोगों को नियंत्रित करने की अपेक्षा उन्हें उनके ऊपर ही छोड़ देने से अधिक अच्छा होता है। यानी कि व्यक्ति पर किसी तरह की कोई बाउंडेशंस नहीं होनी चाहिए। The second point is spheres of state activity should be limited. यानी कि राज्य का जो कार्य क्षेत्र है वो सीमित होना चाहिए। अब देखिए, जो नेगेटिव एस्पेक्ट्स के सपोर्टर्स हैं वो क्या मानते हैं कि जो स्टेट है वो कानून बनाता है, सिक्योरिटी और जस्टिस के नाम पर जितने भी सिटीजन्स हैं उनकी फ्रीडम पर बाउंडेशन लगाता है। और इसी बात को मानकर उन्होंने ये कहा है कि जो स्टेट हैं उसका कार्य जो है उसको सीमित कर देना चाहिए, यानी कि राज्य को अपना काम लिमिट में करना चाहिए। और हर्बर्ट स्पेंसर भी एक बहुत बड़े विद्वान हुए हैं, उन्होंने क्या कहा है कि राज्य इसलिए है क्योंकि समाज में अपराध है, और यदि समाज में अपराध ना हो तो राज्य की आवश्यकता भी नहीं होगी। Next point is non intervention in economic spheres, यानी कि आर्थिक क्षेत्र में अहस्तक्षेप। अब जितने भी सपोर्टर्स नेगेटिव एस्पेक्ट्स को मानते हैं उनका क्या मानना है कि समाज में प्रत्येक व्यक्ति को अपनी अच्छाई और बुराइयों की नॉलेज होती है। हर व्यक्ति ये भी जानता है कि किस कार्य से उसका भला हो सकता है और किस से बुरा हो सकता है, इसलिए उसको वही कार्य करने की छूट होनी चाहिए जो वह करना चाहता है। उनका ये भी मानना था कि जब किसी भी इकोनॉमिक फील्ड में जितने भी डिफरेंट लोग हैं उनमें यदि कंपटीशन होगा और वो फ्री रहेंगे तो क्या होगा कि उनमें जो प्रोग्रेस है वो भी ज़्यादा होगी। इसलिए सभी को क्या करना चाहिए, यानी जितने भी स्टेट्स हैं, जो राज्य हैं, उनको नॉन इंटरवेंशन का जो, जो उसकी थ्योरी है उसको अडॉप्ट करना चाहिए। Our next point is liberty in liberty in personal affairs. It means कि व्यक्तिगत विषयों में स्वतंत्रता। अब देखिए, नेगेटिव एस्पेक्ट्स के जो सपोर्टर्स हैं वो क्या करते हैं, वो इंडिविजुअल फ्रीडम पर ज़्यादा बल देते हैं, ज़्यादा जोर देते हैं। और जे एस मिल उन्होंने कहा भी है कि सरकारी हस्तक्षेप क्या करता है, यानी कि अगर स्टेट ज़्यादा इंटरफेयर करता है किसके बीच में, अगर किसी व्यक्ति की फ्रीडम के बीच में ज़्यादा इंटरफेयर करता है तो उससे वो व्यक्ति कुछ भी नहीं कर पाता जो वो करने के योग्य भी होता है। इसलिए हर व्यक्ति को स्वतंत्र छोड़ देना चाहिए, यानी कि उसे हर मामले में फ्रीडम होनी चाहिए ताकि वो अपना डेवलपमेंट कर सके। Our next point is the absence of constraint is the theme of liberty, यानी दबाव का अभाव क्या है, वो स्वतंत्रता का मूल है। अब नेगेटिव एस्पेक्ट जो है फ्रीडम का, उसमें एक आधार ये भी माना गया है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता पर किसी तरह का दबाव नहीं होना चाहिए। मिल्टन फ्राइडमैन जो है उनका ये मानना भी है कि राजनीतिक स्वतंत्रता का वास्तविक अर्थ क्या है कि एक व्यक्ति पर उसके साथियों के दबाव का अभाव है। और बर्लिन उन्होंने भी कहा था कि यदि आपको अपने उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए अन्य लोगों के द्वारा रोका जाता है तो आपको राजनीतिक स्वतंत्रता प्राप्त नहीं है। तो इस तरह से अगर हम देखें तो जब किसी समाज में, यानी कोई भी समाज है और उसमें किसी व्यक्ति पर कोई भी किसी भी तरह का दबाव डाला जाता है या कोई प्रतिबंध लगाया जाता है तो उस समाज में व्यक्ति को स्वतंत्रता प्राप्त नहीं होती, उसे कोई भी लिबर्टी नहीं मिल पाती और इसलिए दबावपूर्ण प्रतिबंधों का न होना ही स्वतंत्रता है। अब देखिए कि जो मॉडर्न टाइम है उसमें उसमें फ्रीडम का जो नेगेटिव एस्पेक्ट है उसको मॉडर्न थिंकर्स ने पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि वो ये कहते हैं कि जो फ्रीडम है वो इस सोसाइटी में, यानी कि जो मॉडर्न सोसाइटी है उसमें संभव नहीं है, ये तो केवल जंगल में ही हो सकती है। इसलिए उन्होंने नेगेटिव एस्पेक्ट जो है उसकी, उसको काफ़ी क्रिटिसाइज भी किया है। तो क्रिटिसाइज करने के पीछे कौन-कौन से कारण हैं, किस बिहाफ पर उन्होंने क्रिटिसाइज किया है, चलिए उनके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो उसमें हमारा जो फर्स्ट पॉइंट है वो है proper restraint is not an evil. इसका मतलब उचित प्रतिबंध बुराई नहीं है।
यानी कि थिंकर्स का क्या कहना है? वो कहते हैं कि कोई भी स्टेट या सोसाइटी जो है, उसमें यदि हम रेस्ट्रिक्शंस लगाते हैं या स्टेट की तरफ़ से कोई रेस्ट्रिक्शंस लगाई जाती है तो वो बुराई नहीं है। यदि समाज पर या राज्य द्वारा कानून बनाए जाते हैं और व्यक्तियों को, लोगों को डिसिप्लिन में रखते हैं तो यह उचित है। ऐसे कानूनों को बुराई कैसे माना जा सकता है? अब देखिए, इसके लिए एक एग्जाम्पल ले सकते हैं हम कि मान लीजिए आज का जो समाज है, उसमें जो राज्य है या सरकार है, वो क्या करती है वर्कर्स के लिए या कमज़ोर वर्गों के लिए, जो वीकर सेक्शन है, उनके लिए यदि कोई कानून बनाए जाते हैं तो उनको बुराई नहीं कहा जा सकता और ये कानून केवल राज्य द्वारा ही बनाए जाते हैं, किसी व्यक्ति विशेष द्वारा नहीं। अब सेकंड पॉइंट जो हमारा आता है, वो है कि everyone is not equal in society यानी समाज में सभी व्यक्ति समान नहीं है। अब देखिए, जो नेगेटिव एस्पेक्ट है, वो क्या कहता था कि प्रत्येक व्यक्ति अपने हितों के बारे में जागरूक है, यानी कि व्यक्ति को सब कुछ मालूम होता है कि उसके लिए क्या गलत है और क्या सही है, वो अपना भला बुरा सोच सकता है। लेकिन हर आदमी अपने भले या बुरे की पहचान नहीं कर सकता। आप देखते हैं कि समाज में बच्चे भी हैं, डिसेबल्ड पर्सन भी हैं, बुज़ुर्ग भी हैं, मेल और फीमेल यानी स्त्री और पुरुष, हर तरह के लोग हैं और वो अपने जितने भी लोग हैं वो अपने भले और बुरे की पहचान करने में समर्थ नहीं होते। इसलिए ये हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते, स्वीकार नहीं कर सकते कि व्यक्ति अपना भला स्वयं कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट है लेसे फेयर यानी कि shortcomings of laissez faire theory. अहस्तक्षेप के सिद्धांत में अनेक कमियाँ। अब देखिए ये सिद्धांत है क्या, ये क्या है? ये एक ऐसी इकोनॉमिक पॉलिसी यानी कि एक ऐसी आर्थिक नीति है जिसमें जितनी भी निजी संस्थाएँ होती हैं, जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट होते हैं, उनके बीच क्या होता है कि जो टैक्स होता है, यानी कि टैक्स फ्री कर दिया जाता है और दूसरी रेस्ट्रिक्शंस जो है उनको फ्री रखा जाता है। और इस तरह की जो पॉलिसीज़ थी ये नाइनटीन सेंचुरी में जो वेस्टर्न कंट्रीज़ और यूरोपियन कंट्रीज़ होते, इन्होंने अपने अपने कंट्रीज़ में इम्प्लीमेंट किया था। लेकिन जो ये आ, जो पॉलिसी है या थ्योरी कह सकते हैं हम इसको, ये जो थ्योरी थी इसमें बहुत सारी कमियाँ पाई गई और इसलिए उन कमियों को दूर करने के लिए उन राज्यों को इंटरफेयर भी करना पड़ा। तो next point, absence of restraints is not freedom but license, यानी प्रतिबंधों के अभाव का अर्थ स्वतंत्रता नहीं बल्कि अयोग्य छूट है। अब देखिए जो थिंकर्स हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने नेगेटिव फ्रीडम जो है, नेगेटिव लिबर्टी है, उसके मूल आधार को ही स्वीकार नहीं किया है। वो कहते हैं हर समाज में हर प्रकार की जो लिबर्टी है वो पॉसिबल नहीं है, और यदि समाज में जितने भी लोग हैं उन सबको कंप्लीट लिबर्टी दे दी जाए, पूरी तरह से छूट दे दी जाए, तो क्या होगा, समाज में अराजकता फैल जाएगी, यानी कि कोई व्यक्ति अच्छे तरीके से जी नहीं पाएगा। जहां हम मोस्टली सोचते भी हैं कि सबसे अगर सभ्य प्राणी अगर समाज में है तो वो मनुष्य ही है, और लेकिन वो क्या है, वो स्वार्थी भी है, लालची भी है, और यदि उस पर प्रतिबंध नहीं लगाए जाएंगे तो वो क्या करेगा, दूसरे लोगों के जो सामाजिक जीवन है उसको नष्ट कर देगा। Next is the notion of restraint is vague, यानी कि जो प्रतिबंध है उसका विचार अस्पष्ट है, क्लियर नहीं है। अब कोई भी सिचुएशन है उसमें यदि हम देखें तो जो रेस्ट्रिक्शंस हैं उनके बारे में पूरी तरह से डिसाइड करना बड़ा मुश्किल होता है कि वो जो रेस्ट्रिक्शन लगाया गया है वो दबावपूर्ण है या नहीं है।
कई बार ऐसा भी होता है कि कभी भी राज्य द्वारा व्यक्तियों पर मनमानी को नियंत्रण करने के लिए प्रतिबंध लगा दिया जाता है। तो उसके लिए उचित प्रतिबंध भी क्या बन जाता है? दबावपूर्ण बन जाता है, यानी कि व्यक्ति जो है वो प्रेशराइज महसूस करता है। अब कहने का मतलब क्या हुआ कि कोई भी प्रतिबंध किसी के लिए सही भी हो सकता है और वो दबावपूर्ण भी हो सकता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि आ, समाज जो है या राज्य जो है उसमें प्रतिबंधों का होना ज़रूरी है। तो अब शुरू करते हैं पॉजिटिव एस्पेक्ट ऑफ लिबर्टी, यानी कि स्वतंत्रता का सकारात्मक पहलू। और इसके जो समर्थक हैं वो कौन-कौन हैं? Hegel, Kant, Barker, Marx, Gandhi and Aurobindo. ये सारे क्या मानते हैं? इनका ये मानना है कि समाज में या राज्य में रेस्ट्रिक्शंस या प्रतिबंधों का होना जरूरी है। Let's start with the topic characteristics of positive liberty, यानी जो सकारात्मक स्वतंत्रता है उसकी क्या विशेषताएँ हैं या उसके क्या आधार है। First of all, rights are the essential condition of liberty, यानी अधिकार जो है वो क्या है? स्वतंत्रता की आवश्यक शर्त है। अब लास्की का नाम तो आपने सुना ही होगा। लास्की ने क्या कहा था? लास्की ने कहा था कि स्वतंत्रता अधिकारों की उपज है, यानी कि अधिकारों के बिना स्वतंत्रता का कोई अस्तित्व ही नहीं हो सकता। इसलिए क्या जरूरी है? यानी कि जहाँ लिबर्टी, अगर आप लिबर्टी चाहते हैं तो उसके लिए अधिकारों का होना जरूरी है, और अधिकार हमें कौन देगा? राज्य देगा। Understand? Our next topic is recognition to natural incapability and inequality, यानी जो प्राकृतिक अयोग्यता और असमानता को मान्यता। अब देखिए, जो पॉजिटिव लिबर्टी के सपोर्टर्स हैं वो क्या मानते हैं? उनका ये कहना है कि सोसाइटी में जितने भी लोग हैं, चाहे वो मेल हैं या फीमेल हैं, बच्चे हैं या डिसेबल्ड पर्सन हैं, हर तरह के जितने भी लोग हैं वो सभी इक्वल नहीं होते और न ही उनकी जो क्वालिटीज़ होती हैं वो इक्वल होती हैं, यानी कि उनकी जो योग्यताएँ उनमें जो गुण होते हैं वो भी बराबर नहीं होते। अब एक एग्जाम्पल ले सकते हैं हम कि कुछ लोग जो होते हैं वो हम देखेंगे तो वो फिजिकली बहुत फिट होते हैं, कुछ ऐसे नहीं होते, कुछ बहुत जिन कुछ लोगों का जो कॉम्प्लेक्शन है वो काफ़ी फेयर होता है और कुछ जो होते हैं वो काफ़ी ब्लैक, कुछ का ब्लैक भी होता है। लेकिन ऐसे व्यक्ति की जो प्राकृतिक असमानता और योग्यता जो है वो उसका अस्तित्व सकारात्मक स्वतंत्रता की अवहेलना नहीं है। अब देखिए, यदि गवर्नमेंट है वो अपार्थाइड के अकॉर्डिंग या रंग भेद के आधार पर गोरे लोगों को तो ज़्यादा अधिकार नहीं देती और काले लोगों को दे देती है, तो ऐसे में क्या है कि ऐसी अवस्था जो पॉजिटिव लिबर्टी है उसके अनुकूल नहीं है। अब अगला पॉइंट देखते हैं हम कि basic element of positive liberty is the removal of constraints, यानी कि सकारात्मक स्वतंत्रता का मुख्य उद्देश्य क्या है? बाधाओं को, जो बाधाएँ हैं उनको दूर करना। अब देखो क्या होता है कि सोसाइटी में एक प्रॉब्लम खत्म होती है तो दूसरी स्टार्ट हो जाती है, और कई बार ऐसी प्रॉब्लम्स भी आती हैं जिससे किसी भी व्यक्ति का डेवलपमेंट रुक जाता है। अब ऐसी जो समस्याएँ हैं उनको दूर करना बहुत ज़रूरी है। अब एग्जाम्पल ले लीजिए आप, मान लीजिए एजुकेशन जो है वो बहुत महँगी है और जो पेरेंट्स हैं, जो माता-पिता हैं किसी भी बच्चे के, वो बहुत गरीब हैं। अब ये कहना एक व्यंग ही होगा कि माता-पिता को अपने बच्चों को पढ़ाने की स्वतंत्रता है। अब बच्चे जो है वो पढ़ना चाहते हैं लेकिन पेरेंट्स नहीं पढ़ा पाते, तो बच्चों को यदि एजुकेशन देनी है तो कौन देगा? स्टेट उनके लिए कुछ एजुकेशन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेगा ताकि उन बच्चों को फ्रीडम दी जाए। तो इस मामले में इस एग्जाम्पल से आप समझ भी सकते हैं कि स्टेट का होना कितना ज़रूरी है। Next point is law and liberty are complementary to each other, यानी कि कानून और स्वतंत्रता एक दूसरे के पूरक हैं। It means कि कान, जहाँ कानून है वहाँ स्वतंत्रता है। स्वतंत्रता और कानून एक दूसरे के पूरक। अब देखिए, कानून क्या होता है कि कानून किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता समाप्त नहीं करता, बल्कि क्या है कि उसकी स्वतंत्रता पर प्रतिबंध भी नहीं लगाता। इसलिए ये कहा भी जाता है कि स्वतंत्रता कानून की उपस्थिति और उसके पालन में ही सुरक्षित रहती है, यानी कि जहाँ कानून है वहाँ स्वतंत्रता है और जहाँ कानून नहीं है वहाँ स्वतंत्रता भी नहीं है। जो लॉक हैं वो बहुत बड़े थिंकर हुए हैं, उन्होंने क्या कहा है, where there is no law there is no liberty, यानी कि जहाँ कानून नहीं वहाँ पर स्वतंत्रता भी नहीं है। Understand? The next point is the state is not an enemy of individual liberty, यानी कि राज्य व्यक्तिगत स्वतंत्रता का शत्रु नहीं है। अब देखिए, जो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स के सपोर्टर हैं वो क्या कहते हैं, उनका ये मानना है कि राज्य उसके द्वारा दिए गए अधिकारों से ही पहचाना जाता है। यानी कि कोई भी स्टेट है, मान लीजिए हम इंडिया का ही एग्जांपल लें तो इंडिया को हम कैसे जानेंगे, उससे हाँ अगर ये जानना है कि इंडिया कैसा कंट्री है तो उसके लिए हमें ये देखना होगा कि इंडियन गवर्नमेंट ने इंडियन सिटीजन्स को कौन-कौन से राइट्स दिए हैं, कौन-कौन से अधिकार दिए हैं। और यदि किसी सोसाइटी का डेवलपमेंट करना है तो वो डेवलपमेंट स्टेट ही कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं? वहाँ के लोगों को प्रॉपर राइट्स देकर, अधिकार देकर। तो जो स्टेट है वो किसी की फ्रीडम का एनिमी नहीं है, शत्रु नहीं है, बल्कि वो तो क्या करता है, डेवलपमेंट का काम करता है। इसलिए राज्यों का होना जरूरी है। अब देखिए, जो फ्रीडम का नेगेटिव एस्पेक्ट था उसकी भी आलोचना की गई थी। इसी तरह से जो पॉजिटिव एस्पेक्ट है, जो सकारात्मक पहलू है स्वतंत्रता का, उसकी भी आलोचना की गई है, यानी कि क्रिटिसाइज किया गया है। तो देखिए, क्रिटिसाइज कौन-कौन से जो आधार है उनको बनाकर किया गया है। तो सबसे पहला जो है वो है क्रिटिसिज्म बाय मार्क्सिस्ट, यानी कि मार्क्सवादियों द्वारा आलोचना। अब जो मार्क्सवादी हैं उन्होंने क्या कहा है, उन्होंने कहा है कि ये ठीक है कि स्टेट होना चाहिए, राज्य का होना जरूरी है, और जो राज्य होता है वो सभी का विकास करता है। लेकिन उनमें एक बात जो बताई है, उन्होंने जो आलोचना की है, उनका ये कहना है कि जो राज्य है वो एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो हमेशा सोसाइटी में जो हायर सोसाइटी से बिलोंग करते हैं लोग, उन्हीं का भला करता है। और जो निम्न वर्ग होता है, जो वर्कर्स होते हैं या मजदूर होते हैं, उनका शोषण करता है। अब वो उनका ये भी मानना है कि राज्य क्या करता है कि सोशल वेलफेयर के नाम पर जो भी काम करता है उसके पीछे उन्हीं के हित होते हैं, उन्हीं के इंटरेस्ट होते हैं, इसीलिए वो सारे काम करता है। नेक्स्ट पॉइंट जो हमारा है वो है the private property does not conform to liberty, यानी कि जो व्यक्तिगत संपत्ति है स्वतंत्रता के अनुकूल नहीं है। अब इनका क्या मानना है, क्या कहना है, क्यों इन्होंने आलोचना की है, उसके पीछे इनका ये कहना है कि जो किसी भी व्यक्ति की मान लीजिए कोई इंडिविजुअल प्रॉपर्टी है, वो कहते हैं समाज के लिए एक अभिशाप है। अब व्यक्तिगत संपत्ति जो है वो, यानी किसी भी व्यक्ति के पास जो भी प्रॉपर्टी है उसी की वजह से एक्सप्लॉयटेशन और सोसाइटी में इनइक्वालिटी की प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है, यानी कि असमानता आती है। और ऐसे हालात में जो लिबर्टी है वो नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि जब समाज में शोषण होगा और इनइक्वालिटी की प्रॉब्लम होगी तो रिजल्ट ये होगा कि हर व्यक्ति को लिबर्टी नहीं मिल पाएगी। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, democratic government is not guarantee to liberty, यानी कि लोकतंत्रीय शासन प्रणाली स्वतंत्रता के लिए कोई गारंटी नहीं है। यानी कि कुछ ऐसे थिंकर्स हैं जो मानते हैं कि इवन जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है उसमें भी फ्रीडम सेफ नहीं है। क्यों? क्योंकि डेमोक्रेटिक सिस्टम में जो गवर्नमेंट बनती है वो मेजोरिटी से बनती है और कई बार जो गवर्नमेंट मेजोरिटी में होती है वो डिक्टेटर भी बन जाती है, यानी कि अधिनायक भी बन जाती है। और ऐसे में वो शासक दल क्या करते हैं, यानी कि जो भी गवर्नमेंट होती है वो अपने इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए, अपने इंटरेस्ट के लिए काम करती है। तो इस तरह से कुछ आधार बनाकर जो पॉजिटिव एस्पेक्ट ऑफ लिबर्टी है, यानी कि स्वतंत्रता का जो सकारात्मक पक्ष है उसकी भी आलोचना की गई है, लेकिन ऐसी आलोचना का कोई समाधान नहीं होता। आप देखिए, चाहे डेमोक्रेटिक सिस्टम ठीक है कि डेमोक्रेटिक सिस्टम में कुछ डिमेरिट्स होती हैं, कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, लेकिन फिर भी हम देखें तो यदि हमें लिबर्टी मिल पाती है तो वो केवल डेमोक्रेटिक सिस्टम में ही मिल पाती है।